हेलो फैमिली कैसे हो स्वागत है पोकेटेनर के एक नए वीडियो में तो गाइस आज वीडियो में बताने वाला हूँ नए एक इवेंट आने वाला है जिसका नाम है टीम रॉकेट टेक ओवर इवेंट जो स्टार्ट होने वाला है मर्च 25 तू मर्च 29 नाइन मतलब चार दिन के लिए ये इवेंट होने वाला है आपको क्या मिलेगा इवेंट में आपको डिफीट करना है टीम रोकेट बॉस को मतलब जिववानी को एन डिफीट करने के बाद आपको मिलने वाला है रेजी आई वो भी शैडो एन सभी को पता है शैडो पोकीमोन कितना पावारफुल होता है टीके तो आप कैसे बहुत जल्दी रेजी आईस को गेट कर सकते हो एन जिववानी को डिफीट कर सकते हो वो मैं वीडियो में आपको बदाने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव एन इंपॉर्टेंट होने वाला है तो गाईस ये गैरेंटी है अगर आपने फूल वीडियो वाच कर लिया तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा जिववानी को ढूनने में मिशन्स को कम्प्लीट करने में एन रेजी आईस पोकेमोन को गेट करने में तो गाईस वीडियो को देखते रहो चैनल में अगर नहे हो तो चैनल को ज़रूर मेरे वाई सब्सक्राइब कर देना और बाजू में जो बेल नोटिविकेशन है उसमें प्रेस कर देना 3000 पोकेट टेनर फैमिली बनने वाला है तो गाईस उसका मिशन आपको कहा मिलेगा उसका मिशन आपको मिलेगा स्पेशल रिसर्च में तो आपको special research में mission मिलेगा, अभी नहीं मिलेगा, 25 जो मर्च है, उस दिन 10 am में आपको mission मिल जाएगा, local time, ठीके, जो भी country में आप रहते हो, वहाँ का local time 10 am, उस दिन आपको mission मिल जाएगा, तो mission में basically बहुत सारा mission रहेगा, उसमें जो main mission है, ठीके, side mission भी बहुत रहेगा, वो बताना मुश्किल है, क्योंकि वो pokemon go decide करता है, मैं नहीं, तो guys, जो main missions रहेगा, वहाँ पर आपको team rocket grunts होता है, जो आप देख रहे हो screen में, team rocket grunts को 6 times defeat करना है, defeat करने के बाद आपको एक radar मिलेगा, जिस radar से आप एक leader है, leader को defeat कर पाऊगे, leader आप देख सकतो, यह 3 leaders है, इसमे कोई भी एक leader को पहले defeat करो, उसके बाद फिर आपको grunts को defeat करना है, and फिर आपको collect करना है, एक ऐसा कुछ मिलता है, cheap जैसा, जो collect होने के बाद एक radar बनता है, तो उस radar से आपको second leader को defeat करना है, फिर same process आपको third leader को भी defeat करना है, and third leader को defeat करने के बाद आपको मिलेगा, एक black जैस नहीं, first time fight करने के लिए कोई एक grunt आएगा, वो male भी हो सकता है, female भी हो सकता है, तो आपको घबराना नहीं है, आपको वो grunt को defeat करना है, defeat करने के बाद जो black radar है, वो गायब नहीं होगा, वो रहेगा, तो उसको defeat करने के बाद आपको मिलेगा जियोवाणी, मतलब grunts को defeat करने क आपको leader मिलेगा, एन leaders को defeat करने के बाद जो आपको radar मिलता है, black में, जो rocket radar है, वो radar से आप जियोवाणी को ढूंद पाऊगे, लेकिन जियोवाणी को defeat करने से पहले आपके साथ एक grunt का fight होगा, male या female, तो fight में win करने के बाद आपके सामने जियोवाणी आएगा, मतलब जो shadow rage को defeat करने के बाद आपको reward में मिलेगा shadow rage को catch करना है, तो guys ये process को आपको ध्यान में रखना है, मैं फिर से आपको बता देता हूँ क्या करना है, छोटा मोटा जो missions रहेगा, वो तो आप complete कर लोगे, लेकिन आपको basic जो करना है, पहले grunts को defeat करना है, and radars को collect करना है, उससे आपको three leaders को defeat करना है, फिर जाके आपको जो black radar मिलेगा, मतलब rocket radar, उससे आपको giyovani को defeat करना है, and giyovani को defeat करने से पहले एक आपको grunt के साथ fight होगा, fight में जब आप win कर जाओगे, easily win कर जाओगे, win करने के बाद, giyovani spawn हो जाएगा, and giyovani के साथ आपको fight करना है, fight करने के बाद आपको sure shot, lazy eyes, मिल जाएगा, तो ये steps को follow करो, बहुत ही आसानी से आप, missions को भी complete कर पाऊगे, and giyovani को भी defeat कर पाऊगे, and giyovani को भी defeat कर पाऊगे, and guys, अगर आपको कोई दिक्कत हुआ, तो आप मुझे instagram में DM कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले follow कर लेन मेरे भाई, तो guys, यही ते आज का वीडियो, अगर वीडियो आच लागा, तो वीडियो में जरूर लाइक करके जाना, और जो लाइक है में, उसको 4 दो, ठीके, 100 लाइक मैंने कहा है, आप लोग देर सो कर दो, मान जाओंगा, ठीके, और guys, चलो, मिलते हैं नेक्स वीडियो कर दो में?